आज के video में जानेंगे कि oral sex क्या है, oral sex ke fayde क्या है, oral sex क्यों करना चाहिए, कि oral sex लोगों को क्यों पसंद आते हैं, ये सारे चीज़ों के क्वेश्चन इस पर्टिकुलर video में मिलेंगे। बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करूंगी। हाय गाइस, मैं हूं प्रीति और आप सभी का हेल्थ टिप में स्वागत है। आशा करती हूँ आज का दिन आपका शुभ बीत रहा होगा। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन भी ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि मेरे सारे नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहे। तो चलिए video शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, हम ओरल की बात करें तो अपने टंग, माउथ या फिर अपने उंगलियों की मदद से अपने पार्टनर को स्टिमुलेट करना होता है। उससे आपकी जो पार्टनर है बहुत अच्छे तरीके से अराउज होगी और इससे ये हेल्प होगी कि जब आप आगे जाके इंटरकोर्स करो तो आपके जो पार्टनर है वो भी बहुत अच्छी तरीके से आपके साथ पार्टिसिपेट करे और वो भी बहुत ज़्यादा इंजॉय करे। ये एज अ पार्ट है फोर प्ले का। फ्रेंड्स, आप जानते हैं कि oral sex हम कब कब करते हैं। जब हम प्रेग्नेंट होते हैं उन दिनों में जो सेक्स है वो अच्छे से पॉसिबल नहीं हो जाता है, तब ये oral sex जो है वो करते हैं ना तो बहुत अच्छा प्लेजेंट मिलता है, क्योंकि बहुत सारा डिप्रेशन पेन में गुजर रही होती है औरतें, तो उसमें बहुत अच्छा लगता है। या फिर कब उन दिनों में जिन दिनों में औरतें जो ज़्यादा पेन में होती है तब आप ये सब करोगे तो उनको रिलैक्सेशन मिलता है। और ये हर टाइम कर सकते हो, जब भी आप है ना इंटरकोर्स के लिए प्लान करो उससे पहले आप ये फोरप्ले शुरू कर दे तो उसके है ना आपके फ़ायदे बहुत अच्छे होंगे और आपकी जो पार्टनर या फिर आपका जो मेल पार्टनर है वो दोनों ही अच्छी तरीके से अराउज हो जाएंगे और बहुत अच्छी तरीके से आप परफॉर्म कर सकते हो। पहला फ़ायदा ये होता है कि जो स्पर्म होते हैं सीमेंट्स, उसके अंदर मेलेटोनिन की जो मात्रा है वो ज़्यादा होती है। वो रिलीज़ होने के बाद ना आप है ना बहुत अच्छा फील करते हैं, स्लीप भी फील करते हैं। इससे ना आपके बॉडी को भी फ़ायदा होता है। वो कैसे चलिए जानते हैं। जो है ना बहुत सारे रिसर्चर्स ये कहते हैं कि जो औरतें oral sex में ज़्यादा इन्वॉल्व रहती है उसे ब्रेस्ट कैंसर नाम की चीज़ है वो कम होती है, बहुत अच्छा फील होता है उन्हें। थर्ड फ़ायदा ये होता है कि जब है ना कोई कोई फीमेल का जो लुब्रिकेशन है बहुत टाइम के बाद होता है और अगर कोई मेल है ना उसी टाइम पे अगर पेनिट्रेट करते हैं तो उन्हें भी पेन होता है और फीमेल को भी पेन होता है, क्योंकि वहाँ पर कोई लुब्रिकेशन नहीं है तो वहाँ पर घर्षण ज़्यादा होने की वजह से वहाँ पर रैशेज हो जाते हैं। अगर आप है ना oral sex में इन्वॉल्व रहेंगे तो ज़्यादा एक्साइटमेंट और ज़्यादा चीज़ें पहले से ही होने लगती है और वहाँ पर भी लुब्रिकेशन बहुत अच्छा बना रहता है, जिसकी वजह से आप आगे चल के पेनिट्रेट बहुत अच्छी तरीके से कर सकते हैं। Oral sex फ़ायदा करता है पेन रिलीफ में भी। अगर आपको पेन है, आप oral sex में इन्वॉल्व होते हैं तो ज़्यादा एक्साइटमेंट होता है, ज़्यादा अच्छा लगता है, जिसकी वजह से आप है ना आ, बहुत अच्छा फील करते हैं। और जैसे फर्स्ट पार्ट बोला था कि अच्छी स्लीप आ जाती है, अच्छे सो जाते हैं, तो फिर आप अगर oral sex में इन्वॉल्व रहते हैं तो उसके बाद आप अच्छी नींद आती है, तो जो पेन है ना वो ना काफ़ी हद तक कम हो जाता है।
फ्रेंड्स, फोर्थ फ़ायदा ये हो सकता है कि आपका जो टाइमिंग है ना वो बढ़ जाए। कैसे बढ़ेगा? जब है ना फीमेल ज़्यादा ही एक्साइटेड हो जाए और वहाँ पर अच्छा लुब्रिकेशन बन जाए तो ना मेल्स के ना अच्छे टाइम, ज़्यादा टाइम तक कर सकते हैं क्योंकि वहाँ पर लुब्रिकेट हो गया। अगर ड्राई होता है ना तो बहुत सारे मेल्स का ना जल्दी लीक हो जाता है, डिस्चार्ज हो जाता है, जिसकी वजह से वो भी इंजॉय नहीं कर पाते और फीमेल भी इंजॉय नहीं कर पाते ज़्यादा टाइम तक। लास्ट थिंग, आप है ना जब oral sex करें ना तो वहाँ पर है ना प्राइवेट पार्ट और बाकी सब बॉडी पार्ट्स का हाइजीन मेंटेन करें, क्योंकि है ना ये आप मुंह और ज़बान का इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वजह से वहाँ पर अगर हाइजीन अच्छी रहेगी ना तो सामने वाले को भी अच्छा लगेगा। आपको वहाँ के जो बाल है वो निकाल देने हैं, जिसकी वजह से आप oral sex में और मज़े ले सको। यही सारी इन्फॉर्मेशन थी oral sex से रिलेटेड। आपको आज का वीडियो कैसा लगा है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आने वाले वीडियोस किस टॉपिक पे चाहिए वो भी कमेंट सेक्शन में बताइएगा, तो मैं उस टॉपिक पे वीडियोस बनाने की कोशिश करूँगी। चलिए बाय, मिलते हैं नेक्स्ट video में। मैं पीहू प्रिंस, यहाँ तक वीडियो देखा है तो धन्यवाद। चलिए बाय।